तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं Dainik rashifal दिनांक 4 मार्च 2024 सोमवार के दिन का। तो आज के Dainik rashifal के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान शिव की कृपा से आज 12 में से 6 राशि वाले लोग भाग्यशाली रहेंगे। इन 6 राशि वालों में आज है मिथुन, कर्क, तुला, धनु और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है, सोमवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत ज्येष्ठा नक्षत्र से होगी और वृश्चिक राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छः बज के बयालीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छः बज के तेईस मिनट पर होगा। आज राहु काल प्रातःकाल आठ बज के दस मिनट से आरंभ होकर के प्रातःकाल नौ बज के सैंतीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पूर्व दिशा में, तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दोपहर बारह बज के नौ मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के अट्ठावन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्यक्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन आनंदमय रहेगा। आज आपको बड़ों की बात को ध्यान से सुनना चाहिए और आज आप किसी मनोरंजन कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकेंगे। मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। पारिवारिक मामलों में आपकी पूरी रुचि रहेगी। आज आपको लेन देन से संबंधित मामलों में थोड़ा सतर्क रहना चाहिए। अध्ययन और आध्यात्म में आपका मन लगेगा। आपके व्यक्तिगत प्रयास काफ़ी सफल रहेंगे। आपको किसी की कही सुनी बातों में आने से आज बचना चाहिए और आपके अंदर कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी रहने के कारण आप प्रत्येक काम को करने में तत्पर रहेंगे। आज आपका भाग्यशाली अंक 4 है।
शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंगा जल, काले तिल मिला करके शिवजी को अर्पित करें। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए ऊर्जावान रहने वाला है। मित्रों का विश्वास आप पर बना रहेगा। आपको अपने करीबियों की बात को पूरा ध्यान से सुनना चाहिए। ऑनलाइन काम करने कर रहे लोगों को कोई बड़ा ऑर्डर मिल सकेगा। यदि आपने किसी को धन उधार दिया है तो वह भी आपको मिल सकेगा। प्रयत्न करें। आपके पिताजी का कोई पुराना रोग फिर से उभर सकता है जो आपको परेशान कर सकता है और आपको किसी काम में आ रही समस्या को लेकर अपने भाइयों से विचार विमर्श अवश्य करना चाहिए। और विद्यार्थी वर्ग को घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी की पूजा करें। 21 बिल्वपत्र पर सफ़ेद चंदन लगा करके चढ़ाएं। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन आपके लिए लाभदायक रहने वाला है। आपको अपने विभिन्न कार्यों को समय पर पूरा करना चाहिए। रक्त संबंधी रिश्तों में मजबूता मजबूती बनी रहेगी। कामकाज पर आपका पूरा जोर रहेगा। आपको किसी उचित अवसर के मिलने की संभावना है। प्रेम जीवन जी रहे लोगों को साथी की बातों में आकर कोई निर्णय लेने से आज बचना चाहिए। आपको अपने मन में चल रही उलझनों को लेकर अपने भाइयों से बातचीत करना चाहिए। आपका कोई परिजन आपके घर आज दावत पर भी आ सकता है। वरिष्ठ सदस्यों से बातचीत करते समय अपना व्यवहार विनम्र बनाए रखें। जन कल्याण के कार्य पर आपका पूरा साथ आपको मिलेगा और आप अपनी जिम्मेदारियों में ढील आज नहीं दें। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी की पूजा करें, शमी पत्र चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए खुशनुमा रहने वाला है और आप सबको साथ लेकर चलने की कोशिश करें, फायदा मिलेगा। आपके घर किसी नए अतिथि आगमन के योग हैं। आपको अपने कामों को लेकर भागदौड़ अधिक करना होगी, लेकिन आप जितनी मेहनत करेंगे उतना फल न मिलने से आपको थोड़ी निराशा भी होगी। धैर्य रखें। पारिवारिक मामलों में आपको पूरा फोकस बनाए रखना चाहिए। आपके धन धान्य में वृद्धि होने से आपकी खुशी बढ़ेगी। पारिवारिक मामले में आपकी पूरी रुचि रहेगी। विद्यार्थियों के उच्च शिक्षा के मार्ग खुल पाएंगे। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी का कच्चे गाय के दूध से अभिषेक करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए किसी बड़े लक्ष्य को पूरा करने के लिए है। आपको एक के बाद एक शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। आप अपनी वाणी और व्यवहार से कुछ नए मित्र भी आसानी से बना पाएंगे। राजनीति में कार्यरत लोगों को किसी बड़े पद की प्राप्ति के योग हैं। जो लोग नौकरी में कार्यरत हैं उनकी जिम्मेदारियां बढ़ेगी। आप अपने कार्यों को अपने जूनियर के भरोसे आज नहीं छोड़ें। विभिन्न कार्यों में आप आगे रहेंगे। ससुराल पक्ष से आपको मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की पूजा करें, हलवे का भोग अर्पित करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए निवेश संबंधी मामलों में बेहतर रहने वाला है। आपके बढ़ते खर्च आपको परेशान करेंगे और आप अपने करीबों करीबियों का विश्वास भी आसानी से जीत पाएंगे। आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। ऑनलाइन काम कर रहे लोगों को आज थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। आपके कुछ विरोधी आपको परेशान करने की कोशिश करेंगे। विदेश आदि में रह रहे किसी परिजन से आपको फ़ोन कॉल के जरिए कोई शुभ सूचना सुनने को मिलेगी। आपने यदि जीवन साथी से कोई वादा किया था तो आपको उसे समय रहते पूरा अवश्य कर लेना चाहिए। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी की पूजा करें और सफ़ेद चंदन लगा करके ग्यारह बिल्व पत्र अर्पित करें। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपकी साख और सम्मान में वृद्धि लेकर के आया है। आपको अपने लंबे समय से रुके हुए कार्यों को लेकर थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। व्यापार में आपको तेजी से निर्णय लेना चाहिए। अध्ययन में, आध्यात्म में आपकी रुचि काफ़ी रहेगी। आपको उम्मीद से ज़्यादा धन मिलने से आपकी प्रसन्नता बढ़ेगी। व्यापार में आप कोई बड़ा निर्णय ले सकेंगे, लेकिन आप अपने बढ़ते खर्चों पर लगाम अवश्य लगाएं। सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे लोगों को अपनी मेहनत में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहिए। किसी बड़े लक्ष्य पर आपका फोकस रहेगा। आपको घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी मिल सकती है। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका जामुनी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी को ऋतुफल के रस से स्नान करावें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए किसी बड़े लक्ष्य की पूर्ति के लिए रहेगा। आप लोगों को जोड़ने में सफल भी रहेंगे। धार्मिक कार्यों के प्रति आपकी रुचि बढ़ेगी और आप अपने धन का कुछ हिस्सा दान पुण्य के कार्यों में लगाएं तो दिन बेहतर रहेगा। किसी सरकारी योजना का आपको लाभ मिलेगा। बैंकिंग क्षेत्रों में कार्यरत लोग बचत की योजना पर पूरा ध्यान दें और नौकरी में कार्यरत लोगों के अधिकारी उनके किसी काम के कारण उनसे नाराज आज हो सकते हैं, जिसका असर उनके प्रमोशन आदि पर, प्रतिष्ठा आदि पर पड़ सकता है। आपको अपनी भावनाओं पर आज नियंत्रण बनाए रखना चाहिए। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका जामुनी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी की पूजा करें, शमी पत्र चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छा रहने वाला है। लेन देन में आपको सजगता बनाए रखना चाहिए। मित्रों और सहकर्मियों का आपको पूरा पूरा साथ मिलेगा। आपकी धार्मिक कार्यों के प्रति आस्था बढ़ेगी। आर्थिक विषयों पर आप पूरा जोर दें। आप किसी लक्ष्य के पूरा होने से प्रसन्न रहेंगे। आपको किसी की कही सुनी बातों में आने से बचना चाहिए और अपने मित्रों के साथ आप किसी मनोरंजन के कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकेंगे। आप किसी को बिना मांगे सलाह आज बिल्कुल नहीं दें। बिजनेस की कुछ पुरानी योजनाएं गति पकड़ेगी, सफलता आपको मिलेगी। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी को गाय के कच्चे दूध से अभिषेक कराएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला है। आप अपनी जरूरी मामलों में सजगता से आगे बढ़ें। परिवार में किसी बात को लेकर बहसबाजी हो सकती है। बड़ों की आज्ञा मानना आपके लिए बेहतर होगा। स्वास्थ्य में चल रही समस्याओं को नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं करें। आपकी पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आप अपने खान पान पर पूरा ध्यान दें, नहीं तो पेट संबंधित कोई समस्या हो सकती है। नौकरी को लेकर आप कोई बड़ा बदलाव कर सकेंगे। आपको अपनी ऊर्जा को सही कार्यों में आज लगाना चाहिए। स्थायित्व की भावना को बल मिलेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी की पूजा करें, शमी पत्र धतूरा अर्पित करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
आज का दिन आपके लिए दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनाए रखने के लिए है। आपको कार्यक्षेत्र में छोटी छोटों की गलतियों को बड़प्पन दिखाते हुए क्षमा करना चाहिए। किसी भूमि और भवन की खरीदारी करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। आपको जल्दबाजी में कोई भी निर्णय लेने से आज बचना चाहिए। आप यदि कि आप किसी की सीख और सलाह पर चलेंगे तो इससे परिवार का कोई दूसरा सदस्य नाराज आज हो सकता है। धैर्यपूर्वक सोच समझ करके काम करें। आपकी नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी। सामूहिक कार्यों को आपको प्राथमिकता देना चाहिए। आपके सहयोगी आपके खूब काम आएंगे। सभी का आपको पूरा पूरा साथ मिलेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ सत्तासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी की पूजा करें। मिश्री का भोग लगा करके धतूरा चढ़ाएं। दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आपको अपने काम को लेकर आज सावधान रहने की आवश्यकता है, नहीं तो कुछ लोग आपसे ठगी कर सकते हैं, नुकसान आपका हो सकता है। व्यापार के मामले में आपके प्रयासों में तेजी आएगी और सहकर्मियों का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। जल्द किसी की बातों में आज नहीं आए, नहीं तो आपको कोई गलत सलाह आज दे सकता है। आप अपनी मेहनत पर विश्वास रखें और नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को कोई खुशखबरी सुनने को मिलेगी। लेन देन के मामले में आप अपनी आंख और कान खुले रखें, कोई बड़ा जोखिम उठाने से आज बचें। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की पूजा करें। भगवान शिव जी को 21 बिल्व पत्र पर ओम लिख करके अर्पित करें। दिन आपका शुभ रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह Dainik rashifal की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।